हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo Y zero two Android mobile phone में आप जो है adaptive brightness setting को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं, यानी ऑफ कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये adaptive brightness setting जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन करिए। सेटिंग पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा display एंड brightness का, इसे आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर ये display adaptive brightness का ये ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। Adaptive brightness के इस ऑप्शन के ठीक सामने आपको ये बटन दे रखा है, ठीक है। इस बटन को आपको सिलेक्ट करना है तो ये बटन आपका ब्लैक कलर में ऑफ हो जाएगा, यानी कि आपकी ये सेटिंग इस तरीके से डिसेबल हो जाएगी, ठीक है। अब ये adaptive brightness setting जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। आपके मोबाइल फ़ोन में जो brightness होता है ना, brightness लेवल, ठीक है, ये आपका स्टेटस बार में भी होता है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। इस brightness लेवल को आपको अपने हाथों से एडजस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। इस तरीके से आपको अपने हाथों से एडजस्ट करना पड़ेगा, कम या ज़्यादा आपको अपने हाथों से ही करना पड़ेगा, ठीक है। ये सेटिंग जो है ना ऑफ करने के बाद आपको अपने हाथों से एडजस्ट करनी होती है, लेकिन ये सेटिंग जो है ना ऑफ करने से पहले आपका मोबाइल फ़ोन जो है ना ऑटोमेटिक इस सेटिंग को यानी brightness लेवल को है ना ऑटोमेटिक एडजस्ट करता था, ये सेटिंग ऑफ करने से पहले आपका मोबाइल फ़ोन, ठीक है। अब अब लेकिन आपने इस सेटिंग को ऑफ कर दिया ना, तो आपको अपने हाथों से इस brightness लेवल को कम या ज़्यादा करना पड़ेगा। तो ये सेटिंग इस तरीके से काम करती है ऑफ करने के बाद। अब मैं आपको ना ये बता देता हूँ कि कैसे आप इस adaptive brightness setting को अपने मोबाइल फ़ोन में शॉर्टकट तरीके से कैसे ढूंढ सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन दिखेगा, इसे आपको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर ये सर्च बार में टाइप करना है adaptive brightness, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है यहाँ पर आपको पूरा का पूरा टाइप कर देना है इस तरीके से, तो आपको नीचे की साइड में ना ये adaptive brightness का ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे आपको सिलेक्ट करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन आपको ना डायरेक्टली इस सेटिंग पेज में आपको लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।